हेलो एवरीवन, आज हम Shikshan abhiruchi के जो क्वेश्चंस हमारे रह गए थे आज हम उनको डिस्कस करते हैं। शिक्षकों के अधिकारों की रक्षा के संबंध में आपके विचार में शिक्षक के अधिकारों की रक्षा समाज की जिम्मेदारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आपके अनुसार शिक्षण की योजना योजना पद्धति होनी चाहिए बालक केंद्रित। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शिक्षण समस्याओं को हल करने की जिम्मेदारी आपके अनुसार किसकी होनी चाहिए? तो इसका क्वेश्चन हमारा है शिक्षकों की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी ये क्वेश्चन दिखाई नहीं दे रहा है इसमें, अभी हम इसके बारे में बाद में डिस्कस करते हैं। असामाजिक लोगों के साथ आपका व्यवहार होता है सुधारक के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुखों हो या सुखों लोगों को रहना चाहिए, आपको मत है दोनों ही स्थिति में समान। लड़कियों को उतनी ही शिक्षा देनी चाहिए जितनी शिक्षा के द्वारा वे <clears throat> आत्मनिर्भर बन सकें। किसी कार्य योजना को बनाते समय बहुत सी बातों को तब की तब सोची जाएगी युक्ति पर छोड़ा जाता है। इस पर आप क्या सोचते हैं? एक मूर्खतापूर्ण विचार है। किसी योजना को करने से पहले उसकी योजना बनाने के संबंध में आपका विचार है, कार्य की सफलता का द्योतक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छात्रों में असामाजिक गुण विकसित होते हैं, आपका विचार है बुरी संगत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जटिल समस्याएँ आपको प्रेरित करती हैं आत्मविश्वास पैदा करने के लिए। विद्यालय में अनुशासनहीनता उत्पन्न होने का कारण आप मानते हैं कि अध्यापकों में जिम्मेदारी का अभाव है। छोटी उम्र के बच्चों को अधिक योग्य बनाने के लिए आपको किस तरह का व्यवहार करना चाहिए? उन्हें अच्छे वातावरण में रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसी व्यक्ति का चरित्र सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है, आप क्या मानते हैं? पारिवारिक परिवेश से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाज में छात्रों की भागीदारी किस प्रकार की वांछनीय है, आपका विचार है? परस्पर सहयोग की आकांक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शहरी अध्यापक ग्रामीण क्षेत्र में पढ़ाने के लिए गया, लेकिन ग्रामीणों के बच्चे डरते हैं, आप उनको पढ़ाने के लिए कौन सा आवश्यक कार्य करेंगे? ग्रामवासियों के साथ उनकी दुखानुभूति सुखानुभूति में भाग लेकर उनका विश्वास जीतने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने बच्चों को व्यवसाय चुनने के लिए आप निम्न में से किस विचार से सहमत होंगे? बच्चों को उनकी रुचि व क्षमता के अनुसार व्यवसाय चुनने की स्वतंत्रता है। न्यायालय ने कक्षा में बच्चों को शारीरिक दंड देने पर रोक लगा दी है, आप सोचते हैं न्यायालय का फैसला उपयुक्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आजकल समाज में शिक्षक को पहले जैसी प्रतिष्ठा प्राप्त नहीं होती। उस प्रतिष्ठा को पुनः प्राप्त करने के लिए आपका विचार अपेक्षित है। शिक्षक ट्यूशन के पेशे को छोड़े, शिक्षक अपने वातावरण में सुधार लाए, शिक्षण अपने कर्तव्य का निष्ठापूर्वक पालन करे, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि शिक्षक कहे कि मैं जो करता हूँ उसकी ओर ध्यान मत दो, मैं जो कहता हूँ उस पर आचरण करो, तो समाज में इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? समाज दिशाहीन हो जाएगा। आपकी दो पुत्रियाँ हैं, लेकिन आपको पुत्र प्राप्ति की चाह होती है तो आप परिवार नियोजन कार्यक्रम का लाभ उठाना चाहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई छात्र ईमानदारी पूर्वक कार्य नहीं करे तो आप ईमानदारी सर्वोत्तम नीति है उसे बतलाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके छोटे भाई बहन समय का सही उपयोग नहीं करते तथा पढ़ने के समय टीवी देखते हैं, आप उन्हें समझाएँगे पढ़ने के समय टीवी ना देखें। आपका एक मित्र आपके व्यवहार से हमेशा अप्रसन्न रहता है तो उससे मधुर संबंध बनाने के लिए आप उसकी उस दुर्व्यवहारिता को जानने की कोशिश करेंगे तथा अपने में अपेक्षित सुधार करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके विद्यालय के पास एक मंदिर है, वहाँ पूजा के समय लाउड स्पीकर का प्रयोग किया जाता है जिससे बच्चों का ध्यान उस ओर चला जाता है, तो आप मंदिर के संस्थापक को सलाह देंगे कि विद्यालय के समय लाउड स्पीकर का प्रयोग ना करें। जब कोई विद्यार्थी सामाजिक समारोह में भाग लेने से कतराता है तो आप शिक्षक स्वयं सामाजिक समारोह में भाग ले, छात्रों को भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब आप पढ़ने के लिए बैठते हैं तो टेलीफोन आ जाता है जिससे आपके कार्य बाधित हो जाते हैं, तो आप टेलीफोन सुनना पसंद करेंगे, शायद कोई ज़रूरी बात हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आप विद्यालय में पढ़ा रहे हैं और कोई छात्र आपकी गलत कोई गलती पकड़ता है तो आप उस छात्र को समझाने की कोशिश करते हैं तथा गलती होने पर अपनी गलती स्वीकार कर लेते हैं। आपकी परीक्षा सन्निकट है और आपका कोई मित्र अक्सर आपका समय बर्बाद करता है तो आप उसे मना करेंगे कि वह उसका समय बर्बाद ना करे। अगर कोई छात्र स्कूल पोशाक में नहीं आ रहा है तो आप उसे स्कूल की पोशाक पहनने के महत्व को समझाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जो छात्र विद्यालय की प्रातःकालीन सभा में भाग नहीं लेता तो आप उसे समझाने का प्रयत्न करेंगे, यदि अनुशासन का पालन नहीं किया तो सख्त सजा दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर कोई खिलाड़ी खेल के नियमों को भंग करता है तो आप उसको एक बार सुधरने का मौका देंगे। नेक्स्ट है, यदि किसी बालक में सभी तरह की गंदी आदतें विद्यमान हैं तो उसके व्यवहार में परिवर्तन लाने के लिए आप उसकी गंदी आदतों के कारणों का पता लगाकर उसमें सुधार करना चाहेंगे। यदि किसी बच्चे को स्कूल जाने में रुचि नहीं है तो आप उसे समझाकर अपने साथ स्कूल ले जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ बच्चे अपनों से बड़ों के प्रति आदर सूचक शब्दों का प्रयोग नहीं करते तो आप उन्हें शिष्ट व्यवहार करने के लिए प्रेरित करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप विद्यालय के प्राचार्य प्रधानाचार्य हैं, आपका पुत्र विद्यालय में पढ़ता है, जहाँ कार्यानुभव के अंतर्गत सफ़ाई, सिलाई व अन्य शिल्प कार्य होते हैं तो आप अपने पुत्र को भी कार्य करने के लिए प्रोत्साहित करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा के स्तर को ऊँचा उठाने के लिए आप क्या सुझाव देंगे? ईमानदारी निहित स्वार्थों से मुक्त रहकर निर्धारित कार्यक्रम को लागू किया जाए तथा उस पर अमल किया जाए। अगर आप महात्मा गांधी जैसे होते तो विद्यार्थियों को सिखाना चाहते सही सत्य और अहिंसा का पालन करना। पाठ्यक्रम में कार्यानुभव को स्थान मिलना चाहिए, इस संबंध में आपका विचार है। कार्यानुभव द्वारा प्राप्त ज्ञान जो होता है हमारा स्थायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माता के रूप में आप बच्चों के प्रति सोचती हैं, उनमें सद्गुण विकसित करने के लिए उन्हें उसे प्रेरित करेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों के सामान्य ज्ञान विकसित करने के लिए आप रोज समाचार पत्र पढ़ने के लिए कहेंगे। विद्यालय में पर्यावरण शिक्षा से आपका क्या अभिप्राय है? पर्यावरण को दूषित होने से बचाया जा सके। शिक्षा में भ्रष्टाचार फैल रहा है, इस संबंध में आपका क्या मत है? शिक्षक कक्षा में नहीं पढ़ाकर उन्हें बच्चों को ट्यूशन पढ़ाते हैं। शिक्षकों को पैसे लेकर अंक बढ़ाना, क और ख दोनों। आदर्श शिक्षक के बारे में आपकी क्या धारणा है कि वह छात्रों को पढ़ने के लिए प्रेरित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति की सफलता के बारे में आपका विचार है कि वह उसकी कठिन मेहनत और प्रयास का प्रतिफल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आपको आपकी किसी गलती पर प्रधानाध्यापक द्वारा डांटा या फटकारा जाता है तो इस पर आपकी क्या राय होगी? आप प्रधानाध्यापक के इस व्यवहार पर दुखी होंगे, किंतु अपनी गरिमा को बचाने के लिए उसकी गरिमा को नहीं गिराएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सरकारी स्कूलों में शिक्षा के स्तर को ऊँचा उठाने के लिए आपका क्या सुझाव है? उत्पाद की गुणवत्ता में कमी को अध्यापक की लापरवाही से जोड़ना। स्कूली शिक्षा का निजीकरण आपकी दृष्टि में कैसा है? आवश्यक है, क्योंकि सरकार शिक्षा का इतना बड़ा भार अपने कंधों पर अकेले नहीं ले सकती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपकी दृष्टि में शिक्षण कैसा काम है? चुनौती भरा आनंददायक काम है। हमें शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए क्योंकि शिक्षा व्यक्तियों को स्वावलंबी बनाती है। अंग्रेजी भाषा के माध्यम से उच्च शिक्षा प्रदान करना ज्ञान प्राप्ति के लिए आवश्यक है। भूमंडलीकरण के लिए कारण उपजी परिस्थितियों की मांग है। उपयुक्त दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभावी शिक्षण के लिए निम्न में से किस शर्त को सर्वाधिक महत्व दिया जाना चाहिए? व्यावहारिक उदाहरण देकर पाठ्य पुस्तक को स्पष्ट करना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आपकी दृष्टि में पति पत्नी दोनों का काम पर जाना कैसा है? बच्चों की शिक्षा संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए यह आवश्यक है। परिवार को संपन्न बनाने के लिए यह आवश्यक है। इससे समाज में प्रतिष्ठा बढ़ती है। उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव मूल्यों में गिरावट आज के युग में एक कड़वा सच है। ऐसे में आप एक अध्यापक के रूप में किस प्रकार की सामाजिक भूमिका का निर्वहन करेंगे? एक विशिष्ट व्यक्ति के रूप में आप मानव मूल्यों को अपने जीवन में स्थान देंगे। नेक्स्ट है, शिक्षक राष्ट्र का निर्माता है, इस कथन पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? यह वास्तविकता है क्योंकि शिशु ही आगे चलकर राष्ट्र में सक्रिय भूमिका निभाते हैं। Thanks for watching. Video को लाइक करें, सब्सक्राइब करें नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए।